हलो एंड वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल सेंस आफ्ट स्मार्ट शॉप मैं हूँ आपका होस संदीब डटवाल और दोस्तो आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए बहुती इंफोर्मेटिव वीडियो यह वीडियो है ट्रिपल ए रीचार्जबल बैटरीज और उनके च इतने की पढ़ जाएंगी तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह है मार्किट से और यह ट्रिपल ए साइज बैटरीज है जो मैंने पर चेस की है मार्किट से प्राइस की सबसे पहले बात कर लेते हैं तो ये एक सेट यानि की दो बैटरीज का एक पेर जो है 2 टिपल ए साइज की नि-ए अमच जो बैटरीज है इनकी कॉस्ट मुझे मार्केट में जो पड़ी है वो पड़ी है 250 रुपीज यानि की 125 रुपीज का एक सेल मुझे पड़ा है 200 रुपे के 2 cell और 500 रुपे के 4 cell जो है वो मुझे मिल गए हैं यह तो होगी बात batteries के price की, अब मैं charger के price की बात कर लेता हू तो यह charger जो है यह भी उसी company का है जिसकी यह batteries है NV Company की बैटरी है और इसका जो प्राइस है वो प्राइस है 220 रुपीज जी हाँ दोस्तों ये मेरे को मार्केट में 220 रुपीज का जो है ये प्रोड़क्ट मिला है तो ये देखिए दोस्तों ये है NV कम्पनी का प्रोड़क्ट है ECR20 और ये AA और AAA साइस की बैटरी इसको जो है वो रीचार्ज करने के लिए बनाए गया एक बैटरी चार्जर है तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये प्रोड़क्ट जो है ये डिजिटेक कम्पनी का जो है ये प्रोड़क्ट है रेडी टु यूज रीचार्जेबल सेल्स के लिए बनाए गया है और क्वल्टी प्रोड़क्ट है ठीक है एनवी कम्पनी का ये एनवी ब्रैंड है जिसके नाम से ये चार्जर आपको मार्केट में मिल जाएगा और इसकी प्राइस मैंने आपको बताई दी ये हमें 220 रुपीज का ये चार्जर मार्केट से मिला है मैंने थोड़ी सी बार्गेनिंग करी तो जो शॉप कीपर थे उन्होंने मुझे ये 220 रुपीज में ये चार्जर दिया है और इसमें आप ट्रिपल A साइज और डबल A साइज बैटरी जो है वो चार्ज कर सकते हैं तो ये देखिए दोस्तों यहां पर स्पेसिफिकेशन दी हुई है इंपूट आउटपूट और आप कित्ती बैटरी जो है वो चार्ज कर सकते हैं ठीक है बैटरी का टेमपरेचर शेल टेमपरेचर, स्टोरेज टेमपरेचर यहां पर फीचर दी हो है अगर हम फीचर की बात कर लें तो दिस चार्जर कैन चार्ज टू और फोर पीसिस ऑफ डबल-A और ट्रिपल-A न-I-M-H और ए-N-I-C-D रिचार्जबल बैटरीज और टू LED शोस दे चार्जिंग प्रोसेस ऑफ इस कोर्रस्पोंडिंग चार्जिंग श्लॉट बट विल नॉट टू अफ फुली चार्ज तो चार्जिंग का LED दिखता रहेगा आपको और वो आफ नहीं होंगे जब आपकी बैटरी फुल चार्ज हो जाती है तो यह एक सेफटी फीचर आप समझ सकते हैं कि अगर आपने उल्टी सीदी बैटरी लगा दी तो वो चार्ज नहीं करेगा और चार्जिंग करेंट एंड वोल्टेज कीप दे बैटरी लाइफ लॉंगर प्रोटेक्शन अगेंस्ट ओवर हीट एंड ओवर करेंट तो ओवर हीट और ओवर करेंट की प्रोडेक्शन भी इसमें आपको मिल जाएगी यहां पे उन्होंने इंपोर्टर जो है उसका एड्रेस है और कस्टमर केर नंबर भी यहां पे दिया गया है ठीक है तो आप यहां से इन्फोर्मेशन यह ले सकते हैं यह है NV Charger Beetle ECR20 और यह MRP इसका 250 बताए गया है लेकिन यह 220 रुपीज में मिरको मार्केट से मिल गई है और Digitech Company का यहां पे आप देख सकते हैं वेबसाइट भी दी गई है आप ध्यान से देखेंगे हो तो यहां पे वेबसाइट भी दी गई है तो दोस्तों आप Charger खोल के देख लेते हैं और देखते हैं कि इसमें हमें कैसा प्रोड़क्ट मिलता है तो आपको बॉक्स में Charger के अलावा कुछ ने मिलेगा कोई यूजर मैनुवल वगरा जो है वो इसमें नहीं है हमें Charger कुछ ऐसा मिल जाता है ठीक है और यह बैक साइड में आपका पिन्स आ गई इसमें आप ट्रिपल ए साइज और डबल ए साइज बैटरी जो है एट टाइम फूर बैटरी जो है वो चार्च कर सकते हैं और यह इंडिकेटर जो है यह आउन हो जाएंगे जब आप इसको में प्लग से लगाएंगे तो चली बैटरी डाल के देख लेते हैं तो दोस्तो यह है ट्रिपल ए साइज नाई एम एच बैटरी जो इन्फाइनाइट के नाम से जो है कंपनी ने मार्केट में उता रही है यह भी एनवी का ही प्रोड़क्ट है डिजिटेक कंपनी का ही एक प्रोड़क्ट है और इसको अगर हम बैक साइट से देख लें तो दोस्तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 1100 mAh की बैटरी है वो दिखा रहा है ठीक है और इन्फाइनाइट प्लस के नाम से यह मार्केट में अविलेबल है यह 250 रुपीज की 2 बैटरी आपको मिल जाती है यानि की 125 रुपीज की एक की बने मिल जाएगी अब हम बैटरी को निकालoine के यूज करके देखेंगे आप देख लिजivas यह दो बैटरी जो मैंने एक एक से एक पैकिंग से निकाली है तो दो बैटरी यह मैंने और निकाली अधिक हैं यह होगी टोटल 4 ट्रिपल ए साइज मह बैटरी जो की 500 रुपे की 4 बैटरी जो है मुझे ये कॉस्ट पड़ी और इसके चार्जर की जो कॉस्ट है वो पड़ी मिर को 220 रुपीज तो आप देखिए इसको लगाने का तरीका सिंपल है नेगेटिव पॉजिटिव देखके आपने लगानी है गलत लगाएंगे तो वो चार्ज नहीं करेगा बस ऐसे करके आपको अगर आपकी ट्रिपल ए है तो आप पहले लॉग करते जाएंगे इन बैटरी जो पॉज़ लगाएंगे तो यह रेड लाइट जो है वो गलॉ कर जाएंगे जब आप इनको यह चारो बैटरी सको आपने प्लेश कर दिया इंस्टॉल कर दिया चार्जर पे और इसको जब आप में युनिट से कनेक करेंगे में पावर से कनेक करेंगे तो यह दोनों जो LED indicators हैं ये glow ओना start हो जाएंगा इट मींस की charging जो आपकी start हो चुकी है तो दोस्तो ये information थी battery charger और batteries की ये AAA size battery है अगर आपकी AA size battery है तो वो भी इसमें charge हो सकती है आप market से जाके purchase कर सकते हैं और जो है अपना daily routine में जहां पे भी batteries का use होता है तो दोस्तो वीडियो आपको कैसा लगा आप comment box में लिखिए आपको ये batteries अगर लेनी हो तो आप अपनी local market में भी search कर सकते हैं और आप मुझे जरूर बताएगा कि आपकी local market में ये batteries और ये charger कितने का मिल जाता है अगर आपकी कोई और भी queries हो या किसी और product के बारे में आप information लेना चाहते हैं तो comment section में लिखिएगा मैं कोशिश करूँगा उसके ओपर वीडियो बनाके आपकी आप तक information share कर सकूँ अगर आप मेरे channel पे new आए हैं या आप मेरे channel पे first time visit कर रहे हैं तो I request you to please like, share and subscribe my YouTube channel Sense of Smart Shop सब्सक्राइब करने के लिए नीचे subscribe button है उसको प्रेस कर लिजे और bell icon को ज़रूर प्रेस करिएगा so that आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की notification सबसे पहले मिल सके तो मिलेंगे अगले वीडियो में किसी और नए प्रोड़क की information के साथ में तब तक के लिए अपने host संदीब धड़वाल को दीजे इजाजत Thank you so much Subscribe our YouTube channel Sense of Smart Shop For all the new videos, click on the bell icon so you get all the notifications